आज की जो वैकेंसी है ये आ रही है L&t की तरफ से। लार्सन एंड ट्यूब्रो का नाम तो आपने सुना ही होगा, इसके तरफ से भी ये वैकेंसी आउट की जा रही है। इसके तरफ से वैकेंसी सभी रोज़ आती ही रहती है। जो भी अच्छी वैकेंसी होती है मैं उसके लिए वीडियो बनाता हूँ, तो आप लोग वीडियो को एंड तक जरूर से देखते रहिए, जिनसे कि सभी कुछ आपको पता लगेगी। आज की इस वीडियो में मैं आपको L&t की तरफ से कुछ जो वैकेंसी आई है उसको मैं शॉर्टलिस्ट किया हूँ और आप लोग को मैं जो भी अच्छी अच्छी वैकेंसी है उसको मैं आपको बताऊँगा। तो आप लोग को इसमें डिप्लोमा अगर आप लोग कर रखे हैं उसके लिए वैकेंसी है, अगर आप लोग बी बी टेक कर रखे हैं उसके लिए वैकेंसी है, सिविल के लिए वैकेंसी है, इलेक्ट्रिकल के लिए वैकेंसी है, मैकेनिकल के लिए वैकेंसी है और, और भी सारे यहाँ पर ब्रांच है। अगर कोई वैकेंसी ऐसी है जिसमें सभी ब्रांच के लिए वैकेंसी लिया, अगर आप किसी ब्रांच से कर रखे हैं तो उसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर से देखिएगा, जिनसे कि सभी कुछ आपको पता लगेगी कैसे इसको अप्लाई करना है, कौन कौन इसको अप्लाई कर सकता है। इस चैनल के माध्यम से आपको डिप्लोमा, बी बी टेक और I T I only technical field की जॉब्स वैकेंसी की अपडेट मिलती रहती है। तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल सिलेक्ट जरूर से करके रखिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको मिलेगी। और बहुत सारे ऐसे जॉब्स वैकेंसी आते हैं जिनका मैं वीडियो नहीं बना पाता, वो मैं अपने Telegram पर, Instagram पर, WhatsApp Groups में डाल देता हूं, तो आप लोग जरूर से ज्वाइन होकर करिएगा। सभी का जो लिंक है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं। और आप कमेंट सेक्शन में अपना जो भी ब्रांच है, कौन ब्रांच से आप बी बी टेक कर रखे हैं, कौन ब्रांच से आप डिप्लोमा कर रखे हैं या अकाउंट से ट्रेड से I T I कर रखे हैं, कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा, ताकि आने वाले जो वीडियोज़ हैं आपसे रिलेवेंट आपको देखने के लिए मिलेगी। इसके बारे में जानने के लिए आप लोग गूगल में सर्च कर लीजिएगा L and T. L and T लिख करके जैसे सर्च करोगे तो इसका जो Official Website है ये ओपन होकर के आ जाएगा। उसी के नीचे में यहाँ पर आपको करियर का सेक्शन दिखेगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो इसका करियर पेज यहाँ पर ओपन हो जाएगा। इसको आपको स्क्रॉल कर लेना है नीचे, और स्क्रॉल करने पर आपको यहाँ पर दिखेगी जो ऑल करेंट ओपनिंग का ऑप्शन यहाँ पर आपको दिखेगा नीचे में, इस पर आपको क्लिक कर देना है, जो कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं ऑल करेंट ओपनिंग का, इस पर आपको क्लिक कर देना। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो ये लार्सन एंड ट्यूब्रो का करियर पेज है, जहाँ पर जो भी सारी वैकेंसी जॉब्स इसके तरफ से आती है सभी को यहाँ पर लिस्ट की जाती है। उसके लिए यहाँ पर आपको थ्री लाइन्स पर क्लिक करने होंगे और यहाँ पर आपको जॉब्स का सेक्शन दिखेगा, आपको ये जॉब वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको बहुत सारे जॉब्स वैकेंसी यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि लेटेस्ट डेट में देख सकते हैं 20 जनवरी 21 जनवरी के डेट में यहाँ पर पोस्ट आउट की गई है। बहुत सारी यहाँ पर आपको वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। तो इनमें से किसी भी वैकेंसी में अगर आप एलिजिबल होंगे तो उसको अप्लाई कर लीजिएगा। यहाँ पर आपको जो वैकेंसी दिखती है सभी में कुछ ना कुछ एक्सपीरियंस यहाँ पर मांगा गया रहता है, लेकिन जिनमें कम एक्सपीरियंस मांगा गया उसको ज़रूर से अप्लाई कीजिएगा। जिनमें कम एक्सपीरियंस हो उनमें फ्रेशर कैंडिडेट भी अप्लाई कर दीजिएगा। अगर आपका लक अच्छा हो तो आपको उनके तरफ से रिप्लाई या मेल आ सकता है। उन इन केस में अगर कोई जो कैंडिडेट हैं जो एक्सपीरियंस होल्डर्स इसमें अप्लाई नहीं करते हैं उस केस में आपको इसमें चांस मिल सकता है। तो मैं यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कुछ जो वैकेंसीज हैं इनके तरफ से मैं शॉर्ट लिस्ट किया हूँ, जिसमें कि यहाँ पर आपको छः सात वैकेंसीज, मैं सभी का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप इसमें एलिजिबल होंगे और इंटरेस्टेड होंगे तो जरूर से इसको अप्लाई कर लीजिएगा। तो अब चलते हैं वैकेंसी नंबर वन की तरफ। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक नंबर वन पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे तो आप लोग इस पेज पर आ जाओगे। यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे इंजीनियर सिविल का यहाँ पर आपको वैकेंसी देखने के लिए मिल जाएगी, जिसमें कि यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन रखा गया है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। मिनिमम क्वालिफिकेशन में डिप्लोमा रखा गया। अगर आप लोग डिप्लोमा होल्डर्स हैं, सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा कर रखे हैं तो जरूर से इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। और इस चैनल के माध्यम से आपको Diploma B B take से रिलेटेड ही जो भी सारी ब्रांच हैं, civil, electrical, mechanical leading branch, उसके लिए वैकेंसी आती रहती है। बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं जो बिना सब्सक्राइब के ही चले जाते हैं, तो उन लोग से रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब करके मुझे मोटिवेट कर सकते हैं, जिनसे कि मैं आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी जॉब्स वैकेंसी यहाँ पर मैं लेकर के आऊँगा। यहाँ पर देख सकते हैं क्वालिफिकेशन जो है डिग्री या डिप्लोमा, अगर आप लोग बी बी टेक कर रखे हैं या डिप्लोमा कर रखे हैं सिविल इंजीनियरिंग में तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। और बहुत ही कम एक्सपीरियंस रखा गया, मिनिमम दो ईयर का। तो अगर आपके पास दो ईयर का भी एक्सपीरियंस है, कहीं पर भी काम किए हैं, जरूर से इसमें लगा करके अप्लाई कर दीजिएगा। इन केस अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है, फ्रेशर कैंडिडेट हैं, उस केस में भी आप लोग इसको अप्लाई कर लीजिएगा, क्योंकि एप्लीकेशन फ़ी आपसे कोई ले नहीं रहे हैं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो अप्लाई करने के लिए बस एक सीवी या रिज्यूम आपको ज़रूरत होंगे, जो कि लास्ट में अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आपको बटन दिखेगा। इस अप्लाई वाले बटन पर क्लिक करके आपको एक आईडी क्रिएट करने होंगे। आईडी क्रिएट करने के बाद बेसिक से स्टेप होंगे, सभी कुछ फिल करके आप लोग लास्ट में रिज्यूम अपलोड करना होगा, अपलोड करके इसको अप्लाई कर सकते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट वैकेंसी की तरफ। नेक्स्ट वैकेंसी आपका लिंक नंबर दो पर क्लिक कीजिएगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो ये वाला ओपन होगा। इसमें देख सकते हैं यहाँ पर आपको मैकेनिकल वालों के लिए वैकेंसी है, जिसमें कि Q A Q C engineer mechanical का पोस्ट है। इसमें जो मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है डिप्लोमा और बी बी टेक अगर आप लोग कर रखे हैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग में तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर भी जॉब रोल पोजीशन सभी कुछ डिटेल्स में दिए गए हैं, तो अगर आप इसमें पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पर भी पढ़ सकते हैं। सभी कुछ यहाँ पर क्लियरली डिटेल्स में सभी कुछ दिया गया है। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो सबसे ऊपर में ही आपको अप्लाई का बटन दिखेगा, इस पर क्लिक करके आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। अब चलते हैं नेक्स्ट वैकेंसी की तरफ। नेक्स्ट वैकेंसी अगर आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में तीन नंबर वाले लिंक पर क्लिक करोगे तो आप लोग यहाँ पर आ जाओगे। यहाँ पर देख सकते हैं इंजीनियरिंग मैनेजर की वैकेंसी है और ये हैवी सिविल इंफ्रास्ट्रक्चर से आ रही है और इसकी जो लोकेशन है वो चेन्नई में आपको रहने वाली है। और इसमें जो क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे। अगर आप लोग बी बी टेक या एम ई एम टेक कर रखे हैं तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको नॉलेज एंड पोस्टिंग लोकेशन आपको देखने के लिए मिलेगी, जिसमें electrical engineering, electrical layouts, electrical contracting, तो इसमें आप लोग इलेक्ट्रिकल वाले अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप लोग इलेक्ट्रिकल ब्रांच में कर रखे हैं बी बी टेक या एम ई एम टेक तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब चलते हैं वैकेंसी नंबर फोर की तरफ। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक नंबर फोर मिलेगा, उस पर जैसे क्लिक करोगे तो आप लोग यहाँ पर आ जाओगे। यहाँ पर आपको सिविल एग्जीक्यूशन का पोस्ट दिखेगा, जिसमें कि यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है, यहाँ पर मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में बी बी टेक या डिप्लोमा अगर आप लोग कर रखे हैं सिविल इंजीनियरिंग में तो आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर सिविल फील्ड में ये वैकेंसी निकल करके आ रही है, तो जरूर से इसमें सिविल वालों के लिए बहुत सारे वैकेंसीज हैं, आप जिसमें एलिजिबल होंगे, इंटरेस्टेड होंगे, जरूर से इसको अप्लाई कर लीजिएगा। अब चलते हैं वैकेंसी नंबर फाइव की तरफ। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा वैकेंसी नंबर फाइव का, उस पर जैसे क्लिक करोगे तो आप लोग यहाँ पर आ जाओगे। यहाँ पर आपको जो वैकेंसी दिखेगी एस्टिमेशन इंजीनियर का आपको पोस्ट यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी, जिसमें भी मिनिमम आपका जो एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है और यहाँ पर आपको मिनिमम क्वालिफिकेशन में बी बी टेक और अगर आप लोग कर रखे हैं ग्रेजुएशन इंजीनियरिंग में तो आप लोग इसमें अप्लाई कर पाएंगे। और इसमें कोई भी ब्रांच स्पेसिफिक नहीं किया गया है, तो किसी भी ब्रांच से आप बिलोंग करते हैं ज़रूर से इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अब चलते हैं वैकेंसी नंबर सिक्स की तरफ। अगर आप लोग सिक्स वाले में इंटरेस्टेड होंगे, एलिजिबल होंगे तो इसमें अप्लाई कर लीजिएगा। देख सकते हैं सीनियर साइट इंजीनियर का पोस्ट है। अगर इसमें आप अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको बी बी टेक और डिप्लोमा सिविल वालों के लिए वैकेंसी यहाँ पर सिविल डिजाइन में देखने के लिए मिल रही है। तो ये साइट इंजीनियर की वैकेंसी है, सीनियर साइट इंजीनियर की। तो अच्छी खासी यहाँ पर आपको सैलरी देखने के लिए मिल जाएगी। L&t की तरफ से जो भी वैकेंसी आती है उसमें आपको अच्छी खासी सैलरी मिलती है। वहाँ पर अगर आप इसमें सेलेक्ट हो जाते हो, आपका इंटरव्यू होता है, इंटरव्यू में अगर आप अच्छा परफॉर्म करते हो तो उसी पर सैलरी या सीटीसी डिसाइड होता है। वहीं पर आप कितना अच्छा परफॉर्म कर रहे हो इंटरव्यू में, उसके आधार पर आपका सैलरी डिसाइड होता है। तो अच्छी खासी सैलरी आपको इसमें जो सीटीसी है वो पाँच से दस लाख के बीच में आपको सीटीसी देखने के लिए मिलती है। ज़रूर से आप लोग इसमें अप्लाई करते रहिए, ट्राई करते रहिए, कहीं पर भी आपका सिलेक्शन होता है तो अच्छी बात होगी। यहाँ पर नेक्स्ट वैकेंसी की बात करें तो ये ड्रगस्ट पर्सन की वैकेंसी है। यहाँ पर आपको जो भी इसे कैंडिडेट हैं जो किसी ब्रांच से कर रखे हैं इसमें अप्लाई कर सकते हैं, या मिनिमम क्वालिफिकेशन देख सकते हैं डिप्लोमा रखा गया और ऑटो कैड का नॉलेज आपके पास होना चाहिए, तो इसमें ज़रूर से अप्लाई कर सकते हैं। इसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन डिप्लोमा है ड्रगस्ट पर्सन में। नेक्स्ट वैकेंसी की बात करें तो ये प्लानिंग या बिलिंग इंजीनियर है। इसमें भी सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी किसी भी टाइप का ब्रांच स्पेसिफिक है यहाँ पर नहीं दिया गया। यहाँ पर बी बी टेक अगर आप लोग किसी भी ब्रांच से कर रखे हैं तो इसमें ज़रूर से अप्लाई कर सकते हैं। तो ये था जो भी मैंने शॉर्टलिस्ट किया था यहाँ पर वैकेंसी, सभी का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उस लिंक पर जैसे क्लिक करोगे तो बारी बारी से सभी का लिंक आपको वन टू थ्री फोर करके मैं दे दूंगा। तो उस लिंक पर क्लिक करके यहाँ से जो भी मैंने अभी सीरियल वाइज वैकेंसी को बताया उस तरह से आपको दिख जाएगी। उस पर क्लिक करके जिसमें भी आप अप्लाई करना चाहते हैं उसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें कोई भी किसी भी टाइप का एप्लीकेशन फ़ी आपसे नहीं पे करने होंगे। किसी भी वैकेंसी को अप्लाई करने के लिए यहाँ पर आपको अप्लाई का बटन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर ओके का बटन दिखेगा, इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक आईडी क्रिएट कर लेना है। अगर आप पहले से आईडी यहाँ पर बनाए होंगे तो Email आईडी और पासवर्ड डाल के लॉगिन करेंगे। और अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो यहाँ पर न्यू यूजर रजिस्टर का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको अपना नाम, Email आईडी, मोबाइल नंबर और एक पासवर्ड यहाँ पर डाल करके साइन अप कर लेना है। जब आप साइन अप कर लोगे तो फिर साइन इन वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप लोग अपना Email आईडी और पासवर्ड इंटर करके साइन इन कर लोगे। उसके बाद बेसिक से स्टेप्स आएंगे जिसमें कि सभी कुछ फिल करके लास्ट में सीवी अपलोड करना होगा, उसको कंप्लीट करके आप लोग इसको फॉर्म को सक्सेसफुली सबमिट कर सकते हैं। तो इसी तरह के जो भी सारी जॉब्स और वैकेंसी आती है इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती रहती है। उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जो नोटिफिकेशन है सबसे पहले आपको मिले। और Telegram चैनल से जरूर से ज्वाइन होकर के रहिएगा, बहुत सारे जॉब्स वैकेंसी मैं वहाँ पर भी डाल देता हूँ।